नमस्ते बच्चों, आज की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। कल के वीडियो में हमने तेरहवा पार्ट पढ़ा था, सलोनी और मोहन वाला। इसमें दोनों भाई बहन घर लौट रहे होते तो रास्ते में उन्हें अमरूद का पेड़ दिखाई देता है और खूब सारे अमरूद तोड़ कर खाते हैं, अपने साथ भी बांध लेते हैं। लेकिन ऐसा करने में अंधेरा हो जाता है और वह रास्ता भटक जाते हैं। तब वह चंदा मामा से प्रार्थना करते हैं तो चंदा मामा उन्हें रास्ता दिखाते हैं और उन्हें घर तक पहुंचाते हैं। उसके बाद चंदा मामा उन्हें बताते हैं कि पेड़ पौधों में भी जीवन होना होता है, इसलिए रात्रि के समय पेड़ पौधों के फल और फूल को नहीं तोड़ना चाहिए। और फिर हमने उसके थोड़े प्रश्नोत्तर भी देखे थे। आज उसी क्रम में आगे प्रश्न पांचवा, निम्न प्रश्नों के उत्तर एक पंक्ति अथवा एक शब्द में देने हैं। और पहला प्रश्न है हमारा, दोनों भाई बहन के क्या नाम थे? तो क्या नाम थे? ध्यान में ना आपको, क्या नाम थे दोनों भाई बहन के? सलोनी और मोहन। दोनों को घर तक किसने पहुंचाया था? दोनों को घर तक किसने पहुंचाया था? चंदा मामा ने। चंदा मामा ने दोनों को क्या अच्छी बात बताई? तो चंद उत्तर है इसका, चंदा मामा ने कहा कि पेड़ पौधों में भी जीवन होता है, रात में इनके फल या फूल नहीं तोड़ने चाहिए। क्या बात बताई चंदा मामा ने? कि पेड़ पौधों में भी जीवन होता है, रात में इनके फल या फूल नहीं तोड़ने चाहिए। तो ये तीन प्रश्न थे जो हमारे पाठ्य पुस्तक के थे। अब कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न, जिसमें पहला प्रश्न है, सलोनी और मोहन को रास्ते में किसका पेड़ दिखाई दिया था? किसका पेड़ दिखाई दिया था? अमरूद का। किसका पेड़ दिखाई दिया था? अमरूद का। अगला प्रश्न है, दोनों कहाँ से लौट रहे थे? कहाँ जाकर आए थे दोनों? मेला देखकर। दोनों कहाँ से लौट रहे थे? मेला देखकर लौट रहे थे। अब तीसरा प्रश्न है, विलोम शब्द लिखिए। विलोम शब्द यानी विपरीत, एकदम उल्टे शब्द लिखना। जैसे पहला शब्द मैंने लिखा है जीवन, तो जीवन का विपरीत क्या होता है? मृत्यु। जीवन का विपरीत क्या होता है? मृत्यु। दोस्त, दोस्त का विपरीत शब्द क्या होता है? दुश्मन। दोस्त का विपरीत शब्द होता है दुश्मन। अंधेरा, अंधेरा का विपरीत क्या होगा?
उजाला। अंधेरा का विपरीत क्या होगा? उजाला। इसके बाद है चलना, रुकना। चलना का विपरीत क्या होगा? रुकना। एक बार फिर से ये विलोम शब्द हम देखेंगे। जीवन, मृत्यु। जीवन, मृत्यु। दोस्त, दुश्मन। दोस्त, दुश्मन। अंधेरा, उजाला। अंधेरा, उजाला। चलना, रुकना। तो आपको अपने कॉपी में ये पाठ्य पुस्तक के प्रश्न उत्तर तो करने ही हैं, इसके साथ में ही ये जो अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न मैंने आपको करवाए हैं ये भी आपको अपनी कॉपी में करने हैं। इसके बाद में छः लाइन आपको सुलेख की लिखनी है। सुलेख की लाइन है कि अब तुमसे भी हमारी दोस्ती हो गई है। इसी तरीके से पूरे दो लाइनों में लिखते हुए सुंदर सुंदर अक्षरों में आपको इन, इस पंक्ति की छह पंक्तियाँ लिखनी है। पंक्ति है, अब तुमसे भी हमारी दोस्ती हो गई है। तो ये सारा काम आपको अपनी कॉपी में करना है। सात दिन का समय मिलेगा आपको। वापस जब मैं आऊँगी आपको हिंदी विषय लेकर, तब तक आपको कल जो काम बताया था वो और आज ये सारा काम अपनी कॉपी में सात दिन के अंदर अंदर करना है। अब मैं आपको नीति के दोहे बता रही हूँ। दो दोहे हमने पहले देख लिए थे, आज तीसरा दोहा है, दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोय। जो सुख में सुमिरन करे, दुख काहे को होए। इसमें जो व्यक्ति है वो हमें कहना चाह रहा है कि दुख में सुमिरन, सुमिरन मतलब याद करना। दुख जब पड़ता है या हम पे कोई विपदा आती है तो हम किसको याद करते हैं? ईश्वर को। कि दुख में सुमिरन यानी दुख में तो सभी याद करते हैं, सुख में करे ना कोई। लेकिन जब हमारे साथ अच्छा होता है तो हम कभी भी भगवान को उस चीज़ के लिए धन्यवाद नहीं देते हैं। कोई दुख होता है तो हम भगवान को ज़रूर कोसते हैं कि हे भगवान तुमने हमारे साथ ऐसा क्यों किया। लेकिन सुख होता है तो हम कभी ये नहीं कहते कि ईश्वर तुमने मेरे साथ बहुत अच्छा किया। जो सुख में सुमिरन करे दुख काहे को होए। और ऐसा व्यक्ति जो सुख और दुख में ईश्वर को समान रूप से याद करता है उसको किसी भी बात का दुख नहीं हो सकता। तो दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे ना कोई। जो सुख में सुमिरन करे तो दुख काहे को होए। इसका अगला है, बड़े बढ़ाई ना करें, बड़े ना बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मेरा मोल। इसमें कवि क्या कह रहा है कि बड़े बढ़ाई ना करे, यानी जो महान व्यक्ति होता है, वह अपनी महानता का गुणगान स्वयं नहीं करता है। बड़े ना बोले बोल, और ना ही हमें कोई बड़े बड़े बोल बोलने चाहिए कि मैं ऐसा हूँ, मेरे पास इतना पैसा है, इतना ये है, ऐसे ऐसे बड़े बोल किसी को भी नहीं करने चाहिए। रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मेरा मोल। इसमें रहीम जी कहते हैं कि हीरा कब कहता है कि मैं इतना अनमोल हूँ, मेरी कीमत लाखों रुपयों में है। ये चीज़ हीरे की चमक जो है वो स्वयं उसका मोल बता देती है। इसी प्रकार बड़े लोगों की महानता, उनका गुणगान, उनके जो द्वारा किए गए कार्य होते हैं, वो स्वयं उनकी महानता का गुणगान कर देते हैं। तो किस कभी भी व्यक्ति को स्वयं को घमंड नहीं करना चाहिए। इसीलिए कहते हैं कि बड़े बढ़ाई ना करें, बड़े ना बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मेरो मोल। तो ये भी आपको याद करना है अपनी कॉपी में ये दोनों नीति के जो दोहे हैं। पाठ का कार्य समाप्त करने के बाद आपको ये नीति के दोहे भी अपनी कॉपी में लिखने हैं। दोनों दोहे लिखने हैं। दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे ना कोई, जो सुख में सुमिरन करे, दुख काहे को होए। बड़े बढ़ाई ना करे, बड़े ना बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मेरा मोल। तो ये काम आपको अपनी कॉपी में सुंदर सुंदर अक्षरों में करना है। धन्यवाद।